हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल वेज परेडाइस अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें आज हम बनाना सिखेंगे कद्दू की खटी मिटी सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें लगबग दो बड़ा चमच देल तेल हलका से गरम होने के बाद हम उसमें डालेंगे तोड़ा सा मेथी दाना लगबग आदा चोटा चमच अब हम डालेंगे एक बारी कटा हुआ प्यास प्यास को अलका बुरा होने तक मूनेंगे प्यास अच्छी तरह बनने के बाद हम डालेंगे आदा चोटा चमच हल्दी आदा चोटा चमच मिर्च और अच्छी तरह मिला लेंगे अब हम डालेंगे कटा हुआ कद्दू मैंने लगबग 300 ग्राम कद्दू लिया है इसे कद्दू को कई जगए कासी फल भी का जाता है अब हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसर और थोड़ा सा पानी डालेंगे मैंने लगबग 4-5 चमच पानी डाला है अब हम इस कद्दू को ढखके बां साथ से मीट पकाएंगे साथ से मीट पकने अब हम चेक कर कद्दू अच्छे से नहीं गला तो हम और ढखक और दो थीन मीट पकाएंगे पकने के बाद हम इसमे डालेंगे एक चोटा चमच गरब मसाला, एक चोटा चमच धनिया पाउडर, एक चमच आमचूर पाउडर, एक चोटाई कप गुड़, इसे एच्छी तरह मिला लिया और ढगकर लगबग 2 मेट के लिए और पकाएं तोड़ा सा कद्दू मैश कर लें उससे अच्छा खट्टा मीटा टेस्ट आएगा मारी कद्दू की खट्टी मिटी सबजी तईयार है इसे जादा दर पूरिया प्राडे के साथ जाता है जिसके साथ और भी स्वादिश लगती है तो आप भी रेसिपी ट्राइ करें और मुझे बताएं कि कैसी बनी आपकी रेसिपी अगर आपको रेसिपी पसंदाई तो प् मुझे अगर प्राडे का तो आपकी रेसिपी अगर आपकी यब इसाएंगा से फिकी बाड़ कि बनी आपकी बनी आपकी बनी पीछों पार प्राई आपकी है?